हेलो एवरीवन तो आज हम पढ़ेंगे महत्वपूर्ण अनुच्छेद एक से तीन सौ पचानवे तक जो अनुच्छेद है। तो आज का हमारा टॉपिक है संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद, ठीक है। इसमें हम सब चीज़ कवर अप करेंगे और इतने अच्छे ट्रिक से आपको बताया जाएगा कि आपको रटना ही नहीं पड़ेगा। आप बीच बीच में से कभी याद कर लेते हो, कभी साइड से, तो उसमें आपको बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। लेकिन मैं ऐसा ट्रिक बताऊँगा, आप ये पूरा वीडियो देखोगे समझ में आएगा। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं सभी महत्वपूर्ण अनुच्छेद, ठीक है। तो हमारा संविधान में 22 भाग और तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां होती है, ठीक है। 22 भाग के अंदर ही तीन सौ पचानवे अनुच्छेद होते हैं, ठीक है। और ये आपको दिख रहा है कि बाकी जितने भी स्लाइड है ना, ये आगे करके दिखाया गया है कि इन सब में आपको कैसे कैसे समझाया जाएगा। ये बोलते हैं ना, रटने से अच्छा समझने में ज़्यादा अच्छा लगता है और याद हो जाता है। वही ट्रिक है, ज़्यादा आसान है, बहुत आसान। 22 भाग तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूची, यानी 22 भाग है। यानी जैसे बोलते नहीं चैप्टर में 22 चैप्टर है, उसके अंदर तीन सौ पचानवे पेज में ख़त्म है बुक, ठीक है। तो वही बात है, 22 भागों के अंदर तीन सौ पचानवे है, लेकिन एक्चुअल में आप बोलोगे 470 भी होता है, ठीक है। तो 470 का मतलब ये है कि टोटल 470 है। जैसे मान लो तीन सौ पचानवे ए, तीन सौ पचानवे बी है टोटल तीन सौ पचानवे, लेकिन इक्यावन ए भी हो गया, फोर ए भी हो गया, ये सारे ज्वाइंट करके 470 होते हैं, ठीक है। लेकिन है काउंटिंग में तीन सौ पचानवे, इसमें ए बी सी जो आ जाते हैं वो। भाग एक में क्या बोला है, एक से चार तक संघ एवं उसका राज्य के क्षेत्र, ठीक है। यानी एक से चार भाग जो पहला है बाईस भागों में से, वो एक से चार अनुच्छेद में क्या बताया गया है कि संघ एवं उसके राज्य के क्षेत्र, यानी उसमें राज्य से रिलेटेड बताया गया, ठीक है। अनुच्छेद एक में क्या बताया गया, भारत राज्यों का संघ है, यानी भारत भारत जब आज़ाद हुआ था जब ही तो अनुच्छेद स्टार्ट हुए थे, तो उस समय राज्यों का एक संघ है। सबसे पहला अनुच्छेद यही बताता है। दूसरा क्या बताता है, नए राज्यों का प्रवेश, यानी जब नए राज्य बने थे ना उनमें प्रवेश करा गया, ठीक है, ये दूसरा हो गया। अनुच्छेद तीसरे में क्या करा गया, राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों का परिवर्तन, यानी उसमें क्या क्या चेंजेस हो सकते थे, आज़ादी से पहले कैसा था, एक टाइम पे नहीं हो सकता था, तो ये इसे अनुच्छेद में बदल दिया गया और उसी हिसाब से जैसे जैसे यूज़ करा गया और उसी में ये डेवलप जैसे जैसे होता है और फ्यूचर के हिसाब से ये चेंज भी होते रहते हैं, ठीक है। तो ये है अनुच्छेद तीन में राज्यों के क्षेत्रों में सीमाओं के नाम के परिवर्तन। और पाँच से ग्यारह और ग्यारह से सोलह, ठीक है, ये जो बताया गया ना, ये भाग दो में है। नागरिकता, नागरिकता से आपको क्या समझ में आ रहा है, भाग दो। देखो एक से चार तक आपको समझ में आ गया, राज्यों के बारे में ही बताया गया, राज्यों का संघ। नागरिकता में क्या है, नाग मीन्स नाग, और रिक्ता का और उसमें क्या आ गया? पंचमी, पाँच से स्टार्ट है। यानी नागरिकता, यानी नागरिकता का न और पंचमी पाँच से ग्यारह अनुच्छेद है ना तो पाँच का पंचमी हो गया। तो नाग पंचमी से आप याद कर सकते हैं पाँच से ग्यारह। इसमें नागरिकता के बारे में बताया गया, ठीक है, कब नागरिकता है, ठीक है, नागरिकता के बारे में बताया गया, कैसे नागरिकता होती है, क्या है, क्या वैसे है, ठीक है, पूरी डिटेल में, ठीक है। आप डिटेल वीडियो भी आप समझना चाहते हो वो भी बता दो, लेकिन ये ट्रिक आपको इतना आसान से समझ में आ गया कि आपको सोचना है। भाग तीन में क्या बताया गया, बारह से पैंतीस है, इसमें मौलिक अधिकार बताया गया। आपको राइट में दिख रहा है, राइट में, राइट साइड में कॉर्नर के नीचे, इसमें ये जो ना, आ, लिखा हुआ है ना, मौलिक अधिकार है, ये, ये जितने भी मौलिक अधिकार संविधान में छह मौलिक अधिकार है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे छह नाम है, ठीक है। अब भाग फोर में क्या है, इक्यावन है मौलिक कर्तव्य, यानी जो मौलिक अधिकार है उसमें क्या क्या कर्तव्य होते हैं हमारे, उसके बारे में बताया गया, ठीक है। भाग चार, देखो चार ए आ गया ना, और चार ए में इक्यावन ए भी है, तो ये सब बताता है कि हमारा चार सौ सत्तर वही बताता है, ए बी आ जाते हैं ना बीच में। मौलिक मौलिक अधिकार का बारे में बता, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा और शैक्षिक अधिकार, यानी समानता का एक साथ समान लोगों के बारे में, स्वतंत्र के बारे में बताया गया है। और नीचे लिखा गया है कि स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन को तहत संविधान में शामिल किया गया। इससे पहले संविधान संशोधन में शामिल नहीं था, लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत शामिल किया गया है, ठीक है। अगले में चलते हैं, भाग पाँच। भाग पाँच में क्या बताया, ये इक्यावन से एक सौ इक्यावन के बीच में होता है अनुच्छेद भाग पाँच में, ठीक है। और भाग छः एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस, ठीक है। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, आसान तरीका रटने का और समझने का। इक्यावन से एक सौ इक्यावन ये राष्ट्रपति है, और राष्ट्रपति के बाद क्या आता है, राज्यपाल। जो राष्ट्रपति हो गया एक, वो भी अपना करता है, उसका भी कर्तव्य पूरे देश के लिए, ठीक है। राज्यपाल वही काम करता है सेम, लेकिन वो राज्यों के लिए, ये पूरे इंडिया के लिए सेम वही राज्यपाल का भी काम होता है, लेकिन वो स्टेट के लिए, हर स्टेट में जो काम होता है, ठीक है, सेम है दोनों। तो ये रटना आसान हो गया, दोनों का काम सेम है, लेकिन एक राज्य और एक पूरे देश पे करता है, फर्क है इन सब चीज़ों में, ठीक है। इक्यावन बावन में क्या बताया, राष्ट्रपति पद के लिए चुना जाता है, यानी राष्ट्रपति से रिलेटेड है। तो राष्ट्रपति के अनुच्छेद में क्या होता है, राष्ट्रपति को कैसे चुना, उसकी शक्ति कार्य क्या हो सकता है, निर्वाचन कैसे करा जाता है राष्ट्रपति का, कैसे चुना जाता है, ठीक है। और ऐसी राज्यपाल में क्या है, एक सौ तिरपन जहाँ से ये खत्म होता है वहाँ से वो स्टार्ट होता है। राज्यपाल का पद क्या है, शक्ति कार्य, सेम निर्वाचन। और इसे याद करने का तरीका जैसे राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति बावन अनुच्छेद से स्टार्ट है ना, तब बावन देखो यहाँ पे एक लड़का चेयर पे खड़ा है और एक भीख मांग रहा है, मान लो मैं उसके नीचे झुका हुआ है, इट मीन्स कि जो राष्ट्रपति है वो शासन कर रहा है और उसके नीचे जो भी है श्रमिक लोग जितने भी है उनके पास झुक के अपना जाते हैं मदद मांगने। तो ये तरीका हो गया आपका रटने का, बावन, ठीक है, ये याद रहेगा ना, बावन जैसे बना के दिखाया था। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहना। ये पाँच का साइन हो गया, ये दो जो झुका हुआ है।
कितना अच्छा है तरीका रखने का राष्ट्रपति का। राष्ट्रपति से ही अनुच्छेद जितने भी आएँगे वो उसके बीच में होंगे और भाग, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और आता भी है मैक्सिमम टाइम कि निर्वाचन किस अनुच्छेद में करा जाता है, तो इक्यावन से इसी के बीच में होगा, चौवन में अनुच्छेद में, ठीक है। तो पता चल ही गया निर्वाचन करा जाता है तो सबसे बड़ा पोस्ट होता है, तो वो तो जिस गद्दी पे बैठेगा उसे शासन तो करना है ना, तो उसको पाँच से और जो उसके बाद है, तो ये तरीका हो गया बावन उसका अनुच्छेद रखने का, ठीक है। प्लस वन राज्यपाल आपको समझ में आ गया, ठीक है।
प्लस वन का मतलब।
मैं बता रहा था क्या है, जैसे बावन राष्ट्रपति का है और इसका एक सौ तिरपन, तो बावन में एक जोड़ेंगे तिरपन हो गया, बस एक ही तो लगाना है जहाँ से अनुच्छेद स्टार्ट है। तो राष्ट्रपति को पद यहाँ चुनते हैं, राज्यपाल को सेम सेम शक्ति और कार्य इसमें है, शक्ति कार्य इसमें भी है, लेकिन एक प्लस करके इसमें तिरपन वो चौवन, इसमें चौवन और इसमें पचपन। निर्वाचन कब निर्वाचन करा जाता है, तो आप देख सकते हो मैक्सिमम चीजें सेम है, बस प्लस वन करना है और आगे वन भी करना है। आगे वन का मतलब वही है कि अनुच्छेद वो एक सौ बावन से जहाँ से ये खत्म है वहीं से स्टार्ट हो रहा है ना वो, इसीलिए बस उतना फर्क है। वन जोड़ोगे बाकी तो बावन तरीका रटने का पता चलेगा, बावन से भी ये भी स्टार्ट है। तो राज्यपाल और राष्ट्रपति कितना आसान है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे प्लस वन करोगे तो तिरपन हो गया, तिरपन इधर आ गया। वही चीज़ यहाँ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मे भी आपको ये चीज़ समझ में आ गई, क्लियर हो गई ना समझ में आए फिर से रिपीट करके आप सुनना दो तीन बार, एक मिनट में आ जाएगा। कुछ नहीं है, निर्वाचन कैसे करा जाता है, क्या है क्या नहीं है, कैसे चुना जाता है राष्ट्रपति को, वही बताएगा। अब देखो राष्ट्रपति पे इतना सब कुछ आ गया, अब उसके बाद हम बताएँगे महाभियोग क्या होता है। अब क्या होता है ना, सबसे बड़े पद पे चुन लिया तो वो कुछ भी कर सकता है, तो कभी उल्टा सीधा ना कर दे तो उसे भी हटाने के लिए कोई तरीका होगा। तो महाभियोग के बारे में बताते हैं हम कैसे राष्ट्रपति को, तो ये राष्ट्रपति के अंदर ही आएगा ना, राष्ट्रपति को चुना है तो उसके अंदर कौन से अनुच्छेद में हटा भी सकते हैं, क्या कार्य की वजह से, तो उसके बारे में अब मैं बता रहा हूँ। महाभियोग के बारे में बताने की बोल रहा था। हाँ, ये राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले बताना पड़ता है और ये पार, ये लाने के लिए पहले सांसद और राज्यसभा और सांसद में लाने, लाने से पहले चौदह दिन पहले बताया जाता है उसके बारे में, ठीक है। अब बताते हैं क्षमादान। महाभियोग में यही है कि राष्ट्रपति को कैसे, ये महाभियोग एक तरीका है हटाने का है और उससे पहले चौदह दिन पहले बताना। और क्षमादान के बारे में अब मैं बताऊंगा आपको। क्षमादान वही है जैसे आपको पता है कि राष्ट्रपति है, ठीक है, सेवन टू का मतलब यही है कि वो सेवन मतलब वो राष्ट्रपति है और टू मतलब वो गिर गिरा रहा है उसके सामने। समाधान ये है कि आपको फांसी भी हो जाना तो राष्ट्रपति चाहेगा ना तो आपको फांसी से रोक सकता है। इतना बड़ा समाधान किसी के पास नहीं है, इतना बड़ा पावर किसी के पास नहीं। तो ये समाधान भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम से। ये दोनों सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। बहत्तर क्षमादान अनुच्छेद के तहत आता है। अनुच्छेद एक सौ तेईस अध्यादेश। अध्यादेश का मतलब क्या? अध्यादेश का मतलब मान लो सांसद किसी कारणवश और लोकसभा सांसद और राज्यसभा ये नहीं चल रहे सही से, ठीक है, लेकिन अगर ना देश में ज़रूरत है कानून बनाने की तो उस समय हस्ताक्षर करके हमारा जो भी है प्रेसिडेंट वो हमारा बना सकता है, यानी राष्ट्रपति हमारा बना सकता है कुछ भी। आपको पता है कि तीन तरीके से हमारे यहाँ बनता है कानून। पहला लोकसभा में, राज्यसभा में और राष्ट्रपति के साइन होने चाहिए। ये तीन स्टेप नहीं होगा तो नहीं बनेगा, ठीक है, कानून। लेकिन अध्यादेश में अगर ज़रूरत है कानून की तो राष्ट्रपति साइन करके बना सकता है कानून और प्रधानमंत्री की सलाह से, ठीक है, मंत्रिमंडल से, ऐसे नहीं बना सकता। समझ में आई? तो ये तरीका होता है कानून। वैसे तीन स्टेप होते हैं, लेकिन पावर इतनी है कि वो अकेले बना सकता है अगर ज़रूरत है यहाँ के लोगों को तो, ठीक है। अगला है एक सौ तिरालीस, सुप्रीम कोर्ट से सलाह। सुप्रीम कोर्ट अगर कोई किसी चीज़ के ऊपर सलाह देता है, ठीक है, तो उसके लिए बाध्य नहीं है, यानी राष्ट्रपति ऐसा नहीं है कि उनकी बात मानेगा ही, क्योंकि वो बड़ी पोस्ट पे है, ठीक है, वो सिर्फ सलाह ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि नहीं उनकी बातें माननी पड़ेगी, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होगा कि उनकी बातें माननी पड़ेगी। इसलिए ये सब चीज़ आपको एक चीज़ में कवर अप कर दी गया, राष्ट्रपति से लेके 143 तक, ठीक है, ये राष्ट्रपति हो गया, राज्यपाल का इधर हो गया, और उसके बाद जैसे इसके बाद बीच में जो आता है राष्ट्रपति के बाद क्या आता है, उपराष्ट्रपति का, उसके दो अनुच्छेद हैं। अनुच्छेद तिरसठ में राष्ट्रपति पद की वो करी गई है, बताई गई है। अनुच्छेद चौसठ में राज्यसभा की समा, सभापति के रूप में बताया गया है। गाइज एक चीज फैक्ट है कि उपराष्ट्रपति जो है ना, उनको सैलरी नहीं मिलती, ठीक है, जैसे प्रधानमंत्री, राज, राष्ट्रपति और राज्यपाल सबको मिलती है, इनको नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि इनको ना, ये ना राज्यसभा के भी सभापति होते हैं, ठीक है, तो उसमें जब होते हैं ना तो उसके लिए सैलरी मिलती है, लेकिन उपराष्ट्रपति को कोई सैलरी नहीं मिलती, ठीक है। राष्ट्रपति के बाद जो पद आता है वो उपराष्ट्रपति का आता है, ठीक है, तो राष्ट्रपति के बीच में ही वो आता है, ठीक है। चलते हैं अब अगले चीज में।
राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पढ़ चुके, अब आती है बारी प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल का था वो सामने सामने बताया था, इतना आसान तरीका था, वैसे ही प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री में है। प्रधानमंत्री का जो स्टार्ट होता है चौहत्तर, पचहत्तर और छिहत्तर। मंत्रिमंडल आता है इसमें प्रधानमंत्री और महान्यायवादी, ठीक है। मंत्रिमंडल वो होता है कि जैसे राष्ट्रपति को चुनना है, ठीक है, तो उस मंत्रिमंडल से हेल्प ली जाती है और उस मंत्रिमंडल में पूरा डिस्कशन होता है, ठीक है, उसे मंत्रिमंडल। और प्रधानमंत्री तो आपको पता है प्रधानमंत्री के अंदर कितनी पावर होती है, पचहत्तर अनुच्छेद के अंदर आता है, ठीक है, और कितनी पावर होती है वो सबको पता है। सबसे ज्यादा पावर इंडिया में प्रधानमंत्री है, मतलब लेने की, वैसे पावर तो सबसे ज्यादा राष्ट्रपति के पास होता है सबसे ज्यादा, लेकिन सबसे ज्यादा जो हस्ताक्षर करता है वो यही करता है। और महान्यायवादी एक कानूनी वो होता है, सहयोगकार होता है। जैसे राष्ट्रपति किससे पूछता है, राष्ट्रपति पूछता है सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेता है, वैसे ही प्रधानमंत्री महान्यायवादी से पूछता है। सेम यही तीनों कंडीशन आपको ना मंत्रिमंडल में भी मिलेगा। जैसे अनुच्छेद एक जो मंत्रिमंडल है ना, उसमें भी मुख्यमंत्री को चुनने के लिए भी जो चुनता है प्रधानमंत्री उसके लिए वैसे ही होता है। मुख्यमंत्री आता है एक सौ चौसठ में, और चौहत्तर में से ग्यारह माइनस करोगे तो देखना तिरसठ आएगा। उस हिसाब से ये रटने का आसान तरीका है, ठीक है। तो मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री और महान्यायवादी ये एक तरफ हो गया। सेम इसी की तरह मुख्यमंत्री में भी होता है। मंत्रिमंडल आता तिरसठ पे, मुख्यमंत्री आता है, फिर महाधिवक्ता, यानी जैसे जैसे प्रधानमंत्री का महान्यायवादी के लिए चुना जाता है ना, राष्ट्रपति चुन के देता है कि उसकी सहयोग करे, वैसे ही मुख्यमंत्री के लिए महाधिवक्ता होता है, जो प्रधानमंत्री के लिए चुन के, जो प्रधानमंत्री चुन के देता है मुख्यमंत्री को हर स्टेट में, ठीक है। तो राष्ट्रपति सलाह लेता है वैसे सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन जो बनाता है अपने नीचे वालों के लिए वो इसके लिए जैसे बताया गया चौहत्तर में से ग्यारह माइनस करेंगे तिरसठ आएगा, और एक माइनस करा तो आगे एक लगा दिया एक सौ तिरसठ आ गया। ये तरीका है आसान इसको बताने का, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा ये सामने सेम सेम है चौहत्तर से तिरसठ के बीच में। तो आपको पता चल गया होगा कि ये छः है। मंत्रिमंडल का वही काम होता है जो मंत्रिमंडल का एक सौ तिरसठ में होता है मुख्यमंत्री के लिए, जो प्रधानमंत्री के लिए होता है वही मुख्यमंत्री के लिए होता है, ठीक है। महान्यायवादी जो प्रधानमंत्री के लिए करता है वो महाधिवक्ता मुख्यमंत्री के लिए करता है। ये छह आपको पता चल गया होगा। माइनस चौहत्तर में ग्यारह माइनस करेंगे तिरसठ आ जाता है, ठीक है। उसी हिसाब से एक बस आगे आ जाएगा क्योंकि प्रधानमंत्री का पहले आता है, बाद में आता है मुख्यमंत्री। तो उस समय से आपको ये छह आसानी से याद हो जाएँगे, ठीक है। इसे आपको पता चल गया होगा कि ये छह का तेरे। अगला है हमारा सांसद, ठीक है। तो अब हम बताएँगे इसके बाद सांसद सेवेंटी नाइन पे आता है, अस्सी पे राज्यसभा लोकसभा, इन दोनों के बीच में कोई गैप नहीं है, ठीक है।
उन्यासी पे सांसद,
उन्यासी से इनको आसान करने का तरीका जैसे होता है ना अस्सी इक्यासी पे पहले बोलते हैं लोकसभा आएगा राज्यसभा, रटने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो इसका सबसे आसान तरीका है, हिंदी में सरल बोलते हैं ना, स से सांसद, र से राज्यसभा और ल से लोकसभा, दोनों तीनों को मिला के सरल सरल तरीके से पता चल गया। 79 सांसद, 80 पे राज्यसभा, इक्यासी पे लोकसभा, ठीक है। बहुत आसान है इनका रटना, ठीक है। वैसे ही अनुच्छेद, ये तो सांसद हो गया, ये आ जाता है, लेकिन वैसे ही जैसे हर स्टेट में होता है हर, ठीक है, तो उसी हिसाब से विधानमंडल होता है, विधानसभा परिषद, जो काम संसद का होता है कानून बनाने का वही विधानमंडल का होता है। विधानसभा क्या होता है, ज़्यादातर विधानसभा होता है, विधान परिषद छह राज्यों में है, वो भी मैं अभी बताऊंगा, और विधानसभा ज़्यादातर राज्यों में यूज होता है। इसमें भी माइनस ग्यारह आप देखोगे तो इसी तरीके से है।
अभी बताया
सेवेंटी नाइन, ठीक है, तो उन्यासी पे सांसद है तो ग्यारह माइनस करना है, सेवेंटी नाइन में से माइनस इलेवन करेंगे तो क्या आएगा हमारा, नाइन में से एक गया एट, सेवन में से वन गया सिक्स, और वन जो लगा है वो वन, वन सिक्सटी एट आ जाएगा, ठीक है। आसान तरीका, जो सांसद कानून बनाता है वैसे ही विधानमंडल होता है जो पूरे देश का, और सिर्फ स्टेट के लिए यही होता है जो कानून बनाता है। इक्यासी में से फिर ऐसे ही करेंगे माइनस, तो वही जीरो एक सौ सत्तर वो विधानसभा, तो आप बता सकते हो उसके हिसाब कौन क्या है, ठीक है। तो ये आपके तीन हो गए। और विधान परिषद, विधान परिषद में सब स्टेट में नहीं है, बिल्कुल छह स्टेट में है, ठीक है। पहले सात स्टेट में था, अब छह हो गया है, ठीक है। छह स्टेट का याद करने का तरीका, टीबी जुकाम, ठीक है। टीबी जुकाम का मतलब क्या है, टी फोर बताओ, त्रिपुरा नहीं, तेलंगाना, तेलंगाना, बिहार, ठीक है। जे फॉर जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर अब हट गया है क्योंकि जब से ये पहले केंद्र शासित प्रदेश था, अब ये केंद्र शासित प्रदेश में नहीं आता है काउंट, इसीलिए ये हट गया है, ठीक है। तो अब नहीं है जम्मू कश्मीर, ठीक है।
U for Uttar Pradesh, U U से स्टार्ट होता है Uttar Pradesh, K for Karnataka, A for Andhra Pradesh और एम फॉर महाराष्ट्र, ठीक है। आंध्र प्रदेश ने भी एक वो मतलब एक कानून पारित करा है कि हमारे यहाँ से भी विधान परिषद हटा दिया, लेकिन गाइस अभी हटा नहीं है, ठीक है। तो छह देशों में है, कहाँ है? तेलंगाना, बिहार, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र, ठीक है। जम्मू कश्मीर पहले हट चुका है, तो छह ही है अभी तक, ठीक है। संसद और विधानमंडल ये दोनों हमारा हो चुका है कंप्लीट, ठीक है। तो अब ये कवर अप हो चुका है, तो अब हम चलते हैं अनुच्छेद जो सांसद के बाद जो आते हैं, ठीक है, यानी सौ के बीच में जो सांसद से रिलेटेड आते हैं उनसे बात करेंगे। अनुच्छेद अनुच्छेद सौ, ठीक है, सौ में क्या होता है? निर, निर्णायक मत। निर्णायक मत क्या होता है? जैसे सांसद में कुछ चल रहा हो, ठीक है, और कहीं ना वोटिंग एक कानून बनाना हो या नहीं बनाना हो, उस पर मत ना बराबर हो जाए और वो नहीं हो पा रहा हो कानून की बने ना बने, ठीक है, तो उस समय क्या होता है कि जो जो सभापति होते हैं, जो वहाँ पे बैठ के वहाँ पे निर्णय लेते हैं, तो उनका वोट खासी मायना हो जाता है। मायने का मतलब होता है कि वो या किस साइड, जिस साइड भी वोट देंगे वो जीत जाएगा। मतलब फिफ्टी फिफ्टी वाला सीन है। मान लो पचास पचास का वोट हो गया और एक जिसके पास चला गया वोट वो वो माना जाएगा या तो नहीं माना जाएगा, तो सभापति वो निर्णायक अपने हिसाब से लेते हैं, ठीक है। ये हो गया, समझ में आई। 108 में संयुक्त अधिवेशन है। अधिवेशन का मतलब क्या, मान लो संसद और लोकसभा और राज्यसभा में ना बिल पास नहीं हो रहा, किसी ना किसी वजह से रुक जा रहा है कभी ना कभी, और, और राष्ट्र के लिए वो हित पे है, वो बिल पास नहीं हो पा रहा किसी ना किसी वजह, तो राष्ट्रपति ना इमरजेंसी में कुछ इन लो, लोगों को बुलाते हैं, लोकसभा राज्यसभा दोनों अधिवेशन को, मतलब दोनों सांसद को बुलाते हैं और उस समय बिल के बारे में बात करते हैं, क्योंकि कानून बनाना जरूरी होता है, उसको बोलते हैं। ये 108 में आता है संयुक्त अधिवेशन। अब आ जाते हैं धन विधेयक और वित्त विधेयक, ये साथ साथ है 110 117, ठीक है। धन विधेयक दो तरह के होते हैं, एक धन विधेयक और एक वित्त विधेयक। याद करने का तरीका, 10 में धन विधेयक, 117 में वित्त विधेयक, ठीक है। धन विधेयक क्या होता है कि सरकार ना जो फंड जुटाती है उसको धन विधेयक कहा जाता है, ठीक है। जैसे कैसे जुटाती है फंड, क्या करते हैं, टैक्स लाती है, कुछ टैक्स में घटाना बढ़ाना बजट के वो हिसाब से, ठीक है, उसको धन विधेयक करता है। और उसको विकास के लिए यूज करा जाता है, उसे वित्त विधेयक करता है, कहा जाता है। जैसे सड़क बनाना, ठीक है। पहले कोई भी धन विधेयक जो भी है वो क्या आता है, लोकसभा में आता है। कहीं से भी कुछ भी बिल या कुछ भी पास करना है वो लोकसभा में जाता है, फिर राज्यसभा, फिर आगे जो भी होता है और वो प्रक्रिया आपको पता ही है, ठीक है, अभी बताया था मैंने। तो वही है, धन विधेयक क्या है, धन विधेयक क्या क्या है, धन विधेयक पहले जुटाते हैं सरकार कैसे भी, उसके बाद उसको सड़क पे यूज करना है, कहाँ करना है, टैक्स कितना लेना है लोगों से और उस पर खर्च करना, उसको वित्त विधेयक कहा जाता है, ठीक है जी।
धन अधिवेशन, ये क्या होता है? सरकार जो कर्ज या फिर जो भी टैक्स से पैसे जुटाती है उसको हम धन विधेयक कहते हैं, और जो उस चीज़ को किसी विकास के लिए किसी भी जगह या फिर स्टेट के लिए बढ़ाया जाए उसे वित्त विधेयक कहा जाता है, ठीक है। अब अनुच्छेद 112 की बात करते हैं, बजट 112 में आता है। बजट के बारे में आपको पता ही होगा, बजट क्या होता है, जो एक साल का जो भी बजट हर साल पेश होता है ना, तो वो उसमें सब लेखा जोखा होता है, कहाँ खर्चा करना, कहाँ टैक्स लेना, बढ़ाना घटाना, किस फील्ड में कितना वो देना है, छूट देना है, क्या नहीं, ठीक है। बजट तो हर साल आपको पता ही होगा। और उस बजट में कुछ रह जाता है तो वो 116 अनुच्छेद है लेखानुदान, उसमें बताया जाता है या एक्सप्लेन करा जाता है उस चीज़ को कि उसी समय वो ऐसा कोई बिल नहीं होता, वो बीच से भी कर जा, बीच में भी कभी भी पास कर सकते हैं, बता सकते हैं उसके बारे में, ठीक है। ये लेखानुदान के अंदर आता है, ठीक है गाइस। अब हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट पढ़ेंगे, ठीक है, एससी और एससी, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ये दो एक सौ चौबीस में आता और ये आता है एक सौ दो सौ चौदह में, ठीक है। एससी का 124 अनुच्छेद में क्या बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट का गठन कैसे करा जाता है, ठीक है। अनुच्छेद 131 में क्या बताया गया है, एससी के अधिकार, ठीक है। इस तरीके से याद करोगे ना आपको आसान रहेगा। पहले हमने प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री उससे पहले वो पढ़ लिया, ठीक है, इस तरीके से होता है, ठीक है। और सीएजी की नियुक्ति करी जाती है, ठीक है। कैग क्या होता है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये है इसका कैग की फुल फॉर्म, ठीक है। एस एक सौ इकतीस में अधिकार यानी उसका पावर बताया जाता है और कैग में उसका कैसे क्या काम है वो बताया जाता है, ठीक है। ये चीज़ होगी आपकी। कैग से हमें ये भी पता चलता है कि घोटाले जो होते हैं ना हमारे, उन सब के बारे में, जैसे टू जी ये जो हुआ था ना स्पेक्ट्रम, ये सब ये सब कैग से रिलेटेड ही हमें पता चलता है, ठीक है। लेखा देखा उसी की वजह से कि कहाँ घोटाले हुए क्या नहीं है, ठीक है। और इन सब चीज़ों से यही पता चलता है। अब आते हैं हम हाई कोर्ट के ऊपर। अनुच्छेद 214 में क्या बताया, राज्यों के लिए हाई कोर्ट, यानी राज्यों के लिए हाई कोर्ट कैसे होता है, ठीक है। तो एससी के गठन में बताया था 124 में, इसमें 214 में बताया बताया गया, ठीक है, ठीक है। दो को खिसका दो बस, बीच से 214 हो गया, ठीक है। तो ये तरीका होता है, थोड़ा इस तरीके से याद करने में ना आसानी से हो जाता है। 214 में क्या राज्यों का गठन और 216 में हाई कोर्ट का गठन, हाई कोर्ट का ही गठन, राज्यों के लिए हाई कोर्ट का गठन और हाई कोर्ट का गठन 216 में होता है, ठीक है। किस तरीके से होता है ये बताया गया है, है नहीं। और एक हमने भाग बनाया केंद्रीय राज्य संबंध, अब इसमें बताएँगे, ये अलग एक पार्ट बना दिया है, उसमें जितने भी अनुच्छेद आते हैं उसमें बताएँगे दो सौ उनचास से पचास के बीच में या उसके से रिलेटेड।
दो सौ उनचास में बताया गया राज्य सूची विषय पर कानून बनाने की शक्ति, यानी राज्य में जो भी कानून बनेगा उसके बारे में सोचना। अब देखो प्रधानमंत्री भी बनाते हैं, ठीक है, वो केंद्र के लिए, स्टेट के लिए, ठीक है, लेकिन एक मुख्यमंत्री जो स्टेट के लिए जो खुद कानून बना सकता है, सांसद उनसद में बनता है, वो अलग चीज़ हो गई, लेकिन एक सिर्फ उसके लिए, जैसे मंत्रिमंडल बताया गया था ना मुख्यमंत्री के लिए, अभी पढ़ाया था मैंने, तो वो कानून बनाते हैं उसी के लिए राज्य विषय से रिलेटेड राज्य के विकास के लिए हो या राज्य के हित के लिए, वो राज्य विकास कानून की बनाने की शक्ति वही बताता है, ठीक है। तो दो
में बताया गया। 250 में क्या बताया गया? आपातकालीन के दौरान राज्य सूची विषय पर कानून बनाने की शक्ति, यानी आपातकाल जब होती है तो राज्य सूची ऊपर कानून कैसे बनाया जाए, ठीक है। आ गया ना वही चीज 250 में वही चीज बनाया गया। लेकिन कुछ कानून जो होता है जो राज्य में दो सौ उनचास में बनाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्योंकि ये बहुत पूछा जाता है। अनुच्छेद दो सौ बासठ नदी जल विवाद, ये सारे इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना। और अभी मैं बताता हूँ इसके मैं डिटेल में। जल विवाद में यही होता है कि दो, दो स्टेट या दो राज्यों के बीच में क्या होता है, एक राज्य पानी रोक लेता है या फिर पानी नहीं आने देता है, बांध बना लेता है, तो दूसरे राज्य को दिक्कत होती है कि हमें पानी प्रॉपर नहीं मिल रहा, तो वो जल का निपटारा के लिए जो भी विवाद वो करा जाता है, ठीक, वो अनुच्छेद दो सौ बासठ के तहत होता है, ठीक है, सांसद में जो भी। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ ये भी साथ में याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय परिषद, ये अंतर्राज्यीय परिषद क्या होता है, ये अंतर्राज्यीय परिषद क्या होता है कि मान लो राज्य के बीच में कुछ हो जाए, ठीक है, वाद विवाद हो जाए, तो वो भी सांसद के थ्रू इस अनुच्छेद के तहत उसमें सोल्यूशन होता है।
ठीक है,
अनुच्छेद 280 में आता है वित्त आयोग। वित्त आयोग क्या होता है, केंद्र और राज्य के वित्त में बीच में जो होता है ना कर, उसका वो करना है, टैक्स का वितरण करना, यानी कर जो भी उसी का वितरण करना वित्त आयोग में बता दो सौ अस्सी अनुच्छेद में।
बताया था
नहीं इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसके पंद्रहवें वित्त आयोग कौन है, एन के सिंह, ठीक है, एन के सिंह इसके पंद्रहवें वित्त आयोग है, याद रखना जो अभी चल रहा है, ठीक है। अनुच्छेद 212 पे आते हैं अखिल भारतीय सेवा। इसमें तीन चीज आती है, अखिल भारतीय आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, ठीक है। आपकी गलती होती है आईएफएस में, ठीक है। ये कैसे, इस पे ध्यान रखिएगा क्योंकि ये दो तरह के आईएफएस होते हैं, ठीक है। आईएफएस और आईएफएस, यानी एक फॉरेन हो जाता है इंडियन फॉरेस्ट गार्ड और एक फॉरेस्ट, एक हो जाता है इंडियन फॉरेस्ट गार्ड, ठीक है। तो इन दोनों पे ध्यान दे रही क्योंकि आपके पास चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, IAS, IPS and IFS, ठीक है। तो इस चीज़ पे याद रखिए कि इसके दो ऑप्शन होते हैं, ठीक है। इसका आपको सिंपली याद करना फॉरेस्ट गार्ड, ठीक है, याद रखना है, फॉरेस्ट आएगा, एफ का मतलब फॉरेस्ट, ठीक है, इंडियन फॉरेस्ट गार्ड, ठीक है, स्टोर, ठीक है ना गाइस।
ठीक है गाइस।
तो उसके बाद 315 में क्या आता है, संघ राज्य के लिए लोक सेवा का, इसमें आता है यूपीएससी, ठीक है, जो एग्जाम होते हैं यूपीएससी के बारे में पता, और कितने स्टेट और राज्य में ये बताया पीसीएस इसके नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। 312 में अखिल भारतीय में तीन सेवाएं आती है, IAS, IPS, IPS, IFS और इसमें ये यूपीएससी आता है। अब हम पढ़ेंगे निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग क्या है, अनुच्छेद 324 में आता है निर्वाचन आयोग। यानी देखो गए ये जो चीजें होती है कैसे होती है, मतदान के थ्रू होता है। तो निर्वाचन आयोग वही था जो ये मतदान करवाता है, वही सब चीजें। तो उसका गठन किसमें बताया गया, अनुच्छेद 324 में, ठीक है। अब आ जाए राज्य भाषा। राज्य भाषा किसमें बताया, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में। हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा है, ठीक है, ये हमें भी पता है।
राष्ट्रभाषा
और राज्य भाषा लिपि क्या है, देवनागरी लिपि है, ये भी आपको पता है। अब आते हैं मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, आपातकाल।
ये तीन आपातकाल है, अनुच्छेद तीन सौ बावन, छप्पन और साठ। एक चार चार प्लस कर दोगे आ जाएगा। राष्ट्रीय आपातकाल, उपराष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन, वित्तीय आपातकाल, ठीक है। तो आप देखोगे तीन है ना, चार चार प्लस कर दोगे। राष्ट्रीय आपातकाल कब आता है? राष्ट्रीय आपातकाल जब आता है जब दूसरे देशों से युद्ध हो जाता है, तो उस समय आपातकाल यानी कुछ कमी, जैसे इंदिरा गांधी के टाइम पे हुआ था, ठीक है। और आपको पता है कि ऐसे भी होते हैं कि कभी आंतरिक चीज़ें बहुत ज़्यादा बिगड़ जाए तब होता है, ठीक है। ये तब आता है तीन सौ बावन में अनुच्छेद में, जो कि लग चुका है राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन ये आता है राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन का बताए जब मान लो कोई ना कोई रीजन की वजह से वहाँ पे राज्य में ना चुनाव तो होते हैं लेकिन चुने नहीं जाते और आपस में सहमति नहीं बन पाती कि गठबंधन की सरकार भी बन जाए, उस टाइम पे राष्ट्रपति शासन, ये दोनों लग चुके हैं। लेकिन अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल ये आज तक नहीं लगा है कि कभी पैसे की तंगी या ये चीज़ हो जाती है कुछ देशों में तो वैसा आपातकाल है ये, ठीक है। बाकी ये दोनों आपातकाल लग चुके हैं। तो यही एक इतना इम्पोर्टेंट है कि कभी-कभी पेपरों में पूछ दिया जाता है कि कौन सा आपातकाल अभी तक नहीं लगा है, ठीक है। तो राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल लग चुका है जब चाइना के साथ वॉर हुआ था इंदिरा गांधी के समय में, राष्ट्रपति शासन भी लग चुका है। एक वित्तीय आपातकाल आज तक नहीं लगा। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है चारों और चारों तीनों के बीच में चार चार साल का गैप। अब आ जाते हैं हम संविधान संशोधन में, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है, ठीक है, कि हमारा संविधान संशोधन होता है उस अनुच्छेद के हिसाब से, ठीक है। अब ये भी मैंने बता रखा है, पहले वाली वीडियो आपने नहीं देखी तो जीके वाले जाके प्लेलिस्ट में देख लेना, उसमें ये बता रखा है कि जो संविधान के संशोधन कहाँ से लिए गए हैं, ये हमारे साउथ अफ्रीका से लिए गए हैं, ठीक है। नहीं पता तो लेकिन पढ़ लेना। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में तीन दो छः छः दो आठ ये है संविधान संशोधन, ठीक है। लगभग हमारे सारे अनुच्छेद कवर अप हो गए, लेकिन कुछ अन्य महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पेपर जो पूछ ही लिए थे। तो अब ये लास्ट ही बच गए हैं, इसके बाद हमारा वीडियो एंड हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं अनुच्छेद सत्रह में क्या है, स्पर्शता का अंत, यानी स्पर्शता का अंत हो, हो गया था वो अनुच्छेद सत्रह में, ठीक है। स्पर्शता जो, जो ऐसी वैसी धारणाएं जो होती है उसके बाद इंपॉर्टेंट हो जाता है अनुच्छेद उनतीस, अल्पसंख्यक हितों का संरक्षण। ये पूछेगा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, यानी अल्पसंख्यकों का हितों का संरक्षण। और इसको याद करने का ट्रिक है टू, जैसे बता रखा है कि कोई इंसान गिर गिरा रहा है, अल्पसंख्यक यानी बहुत कम मात्रा में जो लोग होते हैं हमारे देश में, ठीक है, वो गिर गिरा रहा है, ठीक है, लेकिन उनके लिए कानून बना दिया गया तो वो खड़े हो गए, यानी वो हिम्मतदार हो गए कि अब हमारा अंत हो ही नहीं सकता, कानून बनाने से उनका बचाव हो जाता है। तो ये हो गया, नंबरों से आप खेलोगे तो जीतोगे, सिंपल सी बात है। ये हो गया उनतीस, प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटी, ठीक है, अल्पसंख्यकों का हित। अनुच्छेद चालीस में क्या बताया गया है, पंचायती राज प्रणाली, यानी इसको इसमें बताया गया है, एक्सप्लेन करा गया है, पंचायती राज प्रणाली का गठन होता है, ये अनुच्छेद चालीस में बताया गया है, ठीक है।
ये और अनुच्छेद बत्तीस में क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी heart and soul of India of constitution. संवैधानिक उपचारों का यानी किसी के कानून के या फिर कोई व्यक्ति के हितों पे या फिर उसके मौलिक अधिकारों पे हनन होता है, यानी मौलिक अधिकार छह होते हैं, उसमें या तो तुम्हारे धन कुछ भी हो या फिर तुम्हारा बोल दिया जाए कि तुम्हारा समानता का अधिकार ऐसा या छुआछूत की जो भी बोला जाए उसका हनन हो रहा है तो आप उस पर केस दर्ज कर सकते हैं। तो गाइस यहीं पे वीडियो एंड होती है। Share and subscribe comment.